तो आज जिस IPO के बारे में आपके साथ मैं साझा करने वाला हूं डिटेल्स, तो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की डेट में 50 रुपए प्रति शेयर का चल रहा है और Issue price है इसका 100 रुपए प्रति शेयर का और एक लोट के अंदर 1200 शेयर्स आएंगे आपको। तो यदि कैलकुलेट करते हैं एक लोट पर आपको लिस्टिंग Gain आज की डेट में 26 दिसंबर को लगभग 60,000 रुपए का लिस्टिंग Gain, 1,20,000 रुपए एक लोट में लगाकर लगभग 50% का लिस्टिंग Gain देखने को मिल रहा है। ये आगे लिस्टिंग तक घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है। ये भी एक SME का IPO है, जैसे कि Dronecharya का IPO last week जो लिस्ट हुआ है और उसमें 100% लगभग लिस्टिंग Gain यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम लोगों को मिला है। 100% ये फ्रेश इशू है, बहुत ही छोटा 15 करोड़ रुपए का IPO है मात्र। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है चैनल में। चलिए शुरू करते हैं एक IPO का डिस्कशन। IPO को लेकर मैं कम ही आता हूं आप लोगों के साथ वैसे, लेकिन ये मुझे IPO लगा कि शायद कुछ इंटरेस्टिंग सा है, लेकिन इसके प्रोज एंड कॉन्स बिना जाने कोई भी इन्वेस्टमेंट यानी कि इसमें एप्लीकेशन डालने का डिसीजन आपको नहीं लेना है। केवल मैं आपके साथ पूरी जानकारी साझा यहाँ पर करूंगा, कंपनी के बिजनेस से लेकर इसके फंडामेंटल एनालिसिस और इसकी पूरी डेट वाइज क्या शेड्यूल है और इसका भी प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है और बाद में कितनी रहने वाली है। आज मैं बात कर रहा हूं एनलॉन टेक्नोलॉजी सर्विसेज के IPO के बारे में, जो कि 29 दिसंबर को ओपन होगा और 2 जनवरी को जो है IPO क्लोज हो जाएगा। तो नए साल में एक IPO पहला आपको ये लिस्ट होते हुए दिखाई देगा। ये एक इंजीनियरिंग सर्विसेज में इन्वॉल्व कंपनी है, 2015 में इनकॉर्पोरेट हुई थी, यानी कि ज्यादा पुरानी कंपनी नहीं है। मेजरली एयरपोर्ट्स और हाई राइज बिल्डिंग्स को ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। किस तरह की? एलाइड सर्विसेज, चेचिस बनाते हैं ये, मतलब इक्विपमेंट्स जो बड़े बड़े मेजरली इक्विपमेंट्स होते हैं, फायर सेफ्टी वाले प्रोडक्ट्स बनाते हैं ये। तो इस तरह के एयरपोर्ट्स पर शिफ्टिंग का प्रोडक्ट्स करते हैं। यदि इनके बिजनेस को बाइफरकेट करूं मैं तो दो टाइप का, दो सेगमेंट में इसको डिवाइड किया जा सकता है। पहला है इंजीनियरिंग सर्विसेज। अब इसके अंदर क्या आता है, जो रेवेन्यू इनका बनता है, commissions from the sales of equipments और जी जो इसके स्पेयर पार्ट्स हैं उनकी trading plus maintenance and services. ये हो गया एक नंबर इनका जो बिजनेस का जिससे रेवेन्यू आता है। दूसरा क्या है, designing, fabrication and installation services, maintenance and services for the product sold, यानी कि जो प्रोडक्ट्स के डिजाइन ये सोल्ड कर दिए जो प्रोडक्ट, उनका maintenance and after sale services. ये दो इनके सेगमेंट हैं जिससे कि इनका मेन रेवेन्यू या फिर बिजनेस जनरेट होता है। ठीक है, तो देख लेते हैं कंपनी की कोर स्ट्रेंथ क्या है जो इन्होंने यहां पर अभी मेंशन की हुई है। सबसे पहले इन्होंने बोला है कि हमारे पास एक्सपीरियंस्ड मैनेजमेंट की टीम है, तो अच्छी बात है, यदि मैनेजमेंट आपका अच्छा है तो कंपनी को रन करने में आपको काफी मदद मिलेगी। दूसरा नंबर है strengthening the trust of developed by the with an ANLON in years, मतलब जब से कंपनी स्टार्ट हुई है तो ये ट्रस्ट जो है Gain किया है इन्होंने, वो इनकी स्ट्रेंथ है जैसा ये बोल रहे हैं। ठीक है, फुलफिलिंग अदर सर्विसेज गैप्स, मतलब ये ट्राई कर रहे हैं जो फुलफिलिंग कर रहे हैं, इनकी सर्विसेज एक तरीके से अच्छी है, कहने का मतलब ये है। 24/7 availability for the customer services, यानी कि 24/7 जो है कस्टमर सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड करते हैं। रेगुलर टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन, अपग्रेड कर रहे हैं अपने आप को, ये अपग्रेडेशन में भरोसा रखते हैं, वो करना भी पड़ेगा। यदि आपको आप अपग्रेड नहीं करोगे समय के अनुसार तो एक दिन मार्केट से गायब हो जाओगे, जैसे कि बहुत सारी कंपनियां जो है गायब हो चुकी हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको नोकिया का देखिए कितना बड़ा एग्जाम्पल है, और भी बहुत सारी कंपनियां हैं। और यहाँ पर after sale services and operations इनका जो है कोर स्ट्रेंथ में इनको लगता है कि आता है। अब इस कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स भी देख लेते हैं कि पिछले कुछ सालों में कैसी परफॉर्मेंस कंपनी के भी रही है। तो बात करते हैं 2020 की। तो पहले हम देखेंगे टोटल रेवेन्यू कितना है कंपनी का। तो 2020 के अंदर रेवेन्यू 13 करोड़ 81 लाख का था। 2021 के अंदर और थोड़ा सा बढ़ा है 14 करोड़ 44 लाख का, और 2022 के अंदर काफी अच्छा खासा बढ़ा है 19 करोड़ 58 लाख का जो है रेवेन्यू कंपनी का निकल कर आया है। और अभी सितंबर 2022 तक यदि करंट फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो 13 करोड़ 41 लाख का है, जो कि बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, यानी कि इस बार इनका रेवेन्यू अच्छा खासा जनरेट हुआ है। अब चलते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि नेट प्रॉफिट। तो 2020 में 68 लाख का प्रॉफिट था, 68.54 लाख का। 2021 में बढ़कर हो गया 73.51 लाख का प्रॉफिट, और जी 2022 में 2 करोड़ 42 लाख का प्रॉफिट कंपनी को निकल कर आया है। और अभी सितंबर 2022 तक का प्रॉफिट 2 करोड़ 39 लाख का है। तो कंपनी का प्रॉफिट और रेवेन्यू तो साल दर साल बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं, बात करते हैं रिजर्व्स एंड सरप्लसेस की। तो 2020 में कंपनी के पास 1 करोड़ 71 लाख के जो रिजर्व्स थे, 2021 में 2 करोड़ 44 लाख के बढ़कर हो गए, और जी 2022 में 4 करोड़ 87 लाख के, तो रिजर्व्स भी अच्छे खासे बढ़ रहे हैं। और अभी सितंबर 2022 तक 4 करोड़ 12 लाख के रिजर्व्स कंपनी के पास हैं। लेकिन यहाँ पर बोरोइंग्स देखना भी जरूरी है। तो कंपनी की बोरोइंग्स यदि देखते हैं 2020 में 17,83,000 की बोरोइंग्स, 2021 में 1 करोड़ 61 लाख की बोरोइंग्स। बोरोइंग्स देखिए कितनी भयंकर तरीके से बढ़ी है यहाँ पे। और जी 2022 में बोरोइंग्स की यदि बात करते हैं डेट की, तो 5 करोड़ 80 लाख की बोरोइंग्स, और अभी सितंबर 2022 की यदि बात करें अपडेटेड 5 करोड़ 57 लाख की बोरोइंग्स कंपनी पर हैं। तो कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं, अच्छी बात है। प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, बहुत अच्छी बात है। रेवेन्यू बढ़ रहा है तभी प्रॉफिट बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पर बोरोइंग्स भी लगातार बढ़ रही है। अब देखते हैं कंपनी को ऑब्जेक्टिव क्या है इस IPO को लाने के पीछे, क्या वो डेट कम करना चाहती है कंपनी या नहीं चाहती है। तो यहाँ पर दो ऑब्जेक्टिव जैसा कि कंपनी ने मेंशन किए हैं DRHP में। तो नंबर 1 ऑब्जेक्टिव जो इनका है इस IPO के पीछे, एक तो funding the working capital requirements of the company, यानी कि वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को फंडिंग करने के लिए IPO को लाने का उद्देश्य है। दूसरा नंबर है जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस। अब funding of the working capital requirement, इनमें इन्होंने ये मेंशन नहीं किया है कि कोई प्रीपेमेंट या पार्ट पेमेंट कर रहे हैं अपने डेट का या जो भी इन्होंने लोन ले रखा है वो नहीं किया है। तो ये मुझे थोड़ी सी यहाँ पर कमी लग रही है, हो सकता है उसको करें या नहीं करें, लेकिन उसको अभी मैं नहीं मानकर चलूंगा कि ये डेट कम करने वाले नहीं है जो ये पैसा इस IPO से आने वाला है। तो 29 दिसंबर को ओपन होगा, 2 जनवरी को क्लोज हो जाएगा। और जी फेस वैल्यू है 10 रुपये प्रति शेयर, अच्छी बात है, आगे आपको स्प्लिट के चांस देखने को मिलेंगे। और जी 95 टू 100 रुपीज़ का IPO का प्राइस, इशू प्राइस है, 100 रुपये का हम मानकर चलेंगे इशू प्राइस है। 1200 शेयर्स एक लोट में आएंगे और यहाँ पर जो टोटल शेयर्स की वैल्यू है वो 15 करोड़ की है। 15 लाख शेयर्स इस IPO में जो है बेचे जाएंगे बाजार में। फ्रेश इशू है, टोटल 15 लाख के 15 लाख, 15 करोड़ का फ्रेश इशू है, ठीक है। Issue type book built issue है। लिस्टिंग इसकी होगी NSE और SME पर, ठीक है। OIBs के लिए 50% कोटा है और यहाँ पर NIs के लिए 15% का कोटा है और रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पर 35 यानी कि 35% का कोटा रखा गया है। अब जरूरी डेट्स और देख लेते हैं, जैसा कि मैंने IPO open और क्लोज की डेट तो आपको बताई दी है। यहाँ पर अलॉटमेंट आपको 5 जनवरी 2023 को होते हुए दिखाई देगा। 6 जनवरी को आपका रिफंड आ जाएगा यदि आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है।
9 जनवरी को यहाँ पर आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे यदि आपको अलॉटमेंट मिलता है। और लिस्टिंग इसकी 10 जनवरी को आपको होते हुए दिखाई देगी। और लॉट साइज की यदि बात करते हैं, एक लोट के अंदर 1200 शेयर्स हैं जिसकी वैल्यू बनती है 1,20,000 रुपए। रिटेल का मिनिमम और मैक्सिमम एक लोट है 1200 शेयर्स, वैल्यू बनेगी 1,20,000 रुपए। ये थोड़ा सा ड्रॉबैक SME के IPO में रहता है कि इसमें लिमिटेशंस जो हैं लगभग 1 लाख रुपए के आसपास ही रहती है। जैसे पहले आया था पिछले वीक Dronecharya का IPO, तो वहां पर भी 1 लाख से ऊपर 1,08,000 रुपए का बिडिंग जो लोट साइज था एक, यहाँ पर 1,20,000 का है। और HNI कोटा की यदि बात करते हैं तो यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम दो लोट साइज का कोटा है। मिनिमम यहाँ पर मेंशन है 2400 शेयर्स 2,40,000 रुपए की वैल्यू। अगर बात करते हैं इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग की बिफोर this issue, तो यहाँ पर 94.55 94.55% की हिस्सेदारी अभी प्रमोटर्स के पास है, जो कि बहुत अच्छी खासी होल्डिंग है, बहुत शानदार होल्डिंग है और टोटल फ्रेश इशू है। ये इस IPO में अच्छी बात है। अब इसके कुछ जरूरी रेशियोज मैं आपको और बता देता हूँ। बात करते हैं EPS की, तो 2020 में 685.40 का EPS था, 2021 में बढ़ा है 735.10 का, और देखिए 2022 में 2429.40 का बहुत शानदार EPS है। बात करते हैं यदि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय, तो देखिए यहां पर 57.71% का था 2020 में और 2021 में घटा है 31.94%। 2022 में अगेन ये थोड़ा सा बढ़ा है 37.58% का ROC 2022 में। तो ROC 37.58% का बहुत शानदार है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ईबीटा मार्जिन की यदि बात करते हैं 2020 में 7.95%, 2021 में 9.21%, 2022 में 20.98%। तो ये तो हो गई मोटा मोटा IPO के बारे में बात। अब इसमें अप्लाई करना है या नहीं करना है, एक तो सबसे पहले जानना होगा कि SME का जो IPO होता है यहाँ पर रिस्क भी इन्वॉल्व होता है। जैसा कि आपको लिस्टिंग Gain भी बहुत शानदार मिलने की उम्मीद है, आज की डेट में 50% आपको मिल रहा है, 50 रुपए का GMP यहाँ पर शो कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है, 1,20,000 रुपए लगाए एक लोट में, आपको 60,000 रुपए का लिस्टिंग डे पर आज की डेट के हिसाब से प्रॉफिट होने की पूरी पूरी उम्मीद है। और जैसा कि डिमांड आएगी, ये ओवर सब्सक्राइब्ड हुआ, मार्केट में डिमांड आई तो इसका प्राइस और भी ऊपर जाएगा, ग्रे मार्केट प्रीमियम और भी ऊपर जाएगा। लेकिन ये SME का IPO है, तो हम के IPO के साथ होता क्या है कि सेबी से इतना ज़्यादा रेगुलेटेड नहीं है ये कि सेबी इनको बोलेगा कि हाँ ठीक है पूरा चिट्ठा लेखा जोखा दिखाना होगा, इतना कुछ इन पर रेस्ट्रिक्शंस नहीं होती हैं। तो कई बार जो है ना ये कुछ मैनिपुलेशन, मैं नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर है नहीं है, किस तरह का है, छोटी सी कंपनी को ज़्यादा बड़ी कंपनी तो है नहीं, और 2015 में स्टार्ट हुई थी, लेकिन जिस तरह का ये काम कर रहे हैं वो काम तो अच्छा है, क्योंकि एयरपोर्ट से लिंक्ड है, हाई राइज बिल्डिंग है, फायर सेफ्टी के प्रोडक्ट्स बनाते हैं और सर्विसेज भी ये जैसा बोल रहे हैं कि 24/7 हम लोग दे रहे हैं। तो इससे आज की डेट में यदि बात करूं लिस्टिंग Gain के लिए बहुत ही शानदार मुझे लग रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके पैसे दोगुने होते हुए दिखाई दे सकते हैं लिस्टिंग Gain, यानी कि नए साल का तोहफा आपको ये IPO दे सकता है। यदि आपको इसमें अलॉटमेंट मिलता है तो नए साल में आपको एक गिफ्ट इस IPO की तरफ से मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। मेरी तरफ से कोई किसी भी प्रकार के IPO में एप्लीकेशन डालने का, अप्लाई करने का रिकमेंडेशन कभी नहीं देता हूं मैं, केवल और केवल आपके साथ ये अवेयरनेस यानी कि जानकारी के लिए मैं आपके साथ साझा करता हूं वीडियो। यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।